साथियों, पिछले कुछ वर्षों से देश भ्रष्टाचार के खिलाफ एकजुट हुआ है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्मों के लोग Anna के नेतृत्व में एक साथ आ गए। गंदी राजनीति करने वाले नेताओं को ये बर्दाश्त नहीं हो पा रहा है। ये इस एकता को तोड़ने की कोशिश करेंगे ताकि इनका भ्रष्टाचार चलता रहे। मैंने अभी कुछ दिन पहले मुसलमान बहनों भाइयों के नाम एक पत्र लिखा था। उस पत्र में मैंने ये लिखा था कि किस तरह से पिछले पैंसठ सालों से कांग्रेस Party इस देश के मुसलमानों को अपना बंधुआ वोटर बना के रखे हुए है। बीजेपी आ जाएगी, बीजेपी आ जाएगी, ये डर दिखा के कांग्रेस मुसलमानों से वोट लेती रहती है। एक तरफ कांग्रेस ने मुसलमानों को अपना वोट बैंक बना रखा है और दूसरी तरफ बीजेपी हिंदुओं में मुसलमानों के प्रति नफरत फैला के अपना वोट बैंक बनाने की कोशिश करती रहती है। ना आज तक कांग्रेस ने मुसलमानों का कोई भला किया और ना बीजेपी ने हिंदुओं का कोई भला किया। कांग्रेस, बीजेपी और कुछ और पार्टियां पूरी राजनीति हिंदुओं और मुसलमानों के बीच जहर घोलने पर चलाती हैं। जितना हिंदुओं और मुसलमानों के मन में एक दूसरे के खिलाफ जहर पैदा होगा, उतनी ही इन पार्टियों की राजनीति चमकेगी। इस नफरत की राजनीति को खत्म करने और दोनों कौमों के बीच अमन और चैन कायम करने के लिए AamAadmiParty बनी है। यही बात करने के लिए मैंने वो चिट्ठी लिखी थी मुसलमान भाइयों को। कई साथियों ने उस पत्र की तारीफ की है, उन्होंने उस पत्र की भावना को भी समझा और उसके मकसद को भी समझा है। हिंदुओं और मुसलमानों के बीच में अमन और शांति का माहौल पैदा करने की इस नई राजनीति की पहल का उन्होंने स्वागत भी किया है। लेकिन कुछ साथियों ने कुछ प्रश्न भी उठाए हैं। आज मैं उन प्रश्नों के जवाब देने की कोशिश करूंगा। एक मेरे से यह प्रश्न पूछा गया है कि मैंने मुसलमानों के लिए अलग से पत्र क्यों लिखा। मेरा जवाब है कि इसमें गलत क्या है। अगर इस पत्र के जरिए मैं हिंदुओं और मुसलमानों के बीच अमन और शांति कायम करने की कोशिश कर रहा हूं तो इसमें क्या गलत है। अगर मैं मुसलमानों को कांग्रेस की वोट बैंक की राजनीति के चंगुल से मुक्त कराने की अपील करता हूं तो इसमें गलत क्या है। इसके पहले मैंने दिल्ली के व्यापारियों के नाम भी चिट्ठी लिखी थी। व्यापारियों को भारतीय जनता Party ने आज तक अपना वोट बैंक बना के रखा हुआ है, लेकिन उनके लिए किया कुछ भी नहीं। इसके पहले मैंने वाल्मीकि समाज के लिए भी चिट्ठी लिखी थी। वाल्मीकि समाज को आज तक कांग्रेस ने अपना वोट बैंक बना के रखा हुआ है, लेकिन उनके लिए किया कुछ भी नहीं। इसके पहले मैंने दिल्ली के झुग्गीवासियों के नाम भी एक पत्र लिखा था। इन्हें कांग्रेस ने अपना वोट बैंक बना के रखा हुआ है, लेकिन इनको कभी आगे नहीं बढ़ने दिया। समाज के अलग-अलग तबकों को पत्र लिखकर मैं इन पार्टियों की गंदी वोट बैंक की राजनीति से लोगों को आगाह करना चाहता हूं। जब मैंने व्यापारियों को पत्र लिखा, वाल्मीकि समाज को पत्र लिखा, ऑटो वालों को पत्र लिखा, झुग्गी वालों को पत्र लिखा, तब तो किसी ने कुछ नहीं कहा। लेकिन जैसे ही मैंने मुसलमानों के नाम पत्र लिखा तो तुरंत कुछ साथियों ने इसका विरोध किया।
उन साथियों का कहना है कि मैंने धर्म को आधार बना के पत्र क्यों लिखा। साथियों, ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि दूसरी पार्टियां धर्म को आधार बना के ही जहर घोल रही हैं। अगर वो हिंदू और मुसलमान के बीच जहर घोलती हैं तो हमें हिंदू और मुसलमान के बीच ही तो एकता की बात करनी पड़ेगी, किसानों और मजदूरों के बीच में एकता की बात थोड़ी करेंगे। अलग अलग धर्मों के लोगों को अपील करके ये तो कहना ही पड़ेगा कि इनकी जहरीली बातों में मत आओ और सब एक साथ रहो, भाईचारे के साथ रहो। कुछ दिन पहले मैं मुंबई गया था, कुछ महीने पहले। जैसे मैं एयरपोर्ट पर उतरा, एक साथी ने आके मेरे को टोपी पहना दी जिस पे मराठी में लिखा था, मी AamAdmi आहे, मतलब कि मैं AamAdmi हूँ। दो दिन तक मैं टोपी पहन के घूमता रहा, किसी ने कोई आपत्ति नहीं की। कुछ दिन बाद मैं मेरे घर पे बंगाल से एक लड़का आया, उसने मेरे सिर पे बंगाली की टोपी रख दी, उसे भी मैं पूरा दिन पहन के घूमता रहा, किसी ने कुछ नहीं कहा। अभी दिल्ली के गांव-गांव में घूम रहा हूँ मैं, ढेरों मंदिरों में जाता हूँ, कई लोग मुझे पगड़ी पहनाते हैं, लेकिन किसी ने कोई आपत्ति नहीं की। लेकिन एक दिन एक मुसलमान भाई ने मेरे सिर पे उर्दू की टोपी पहना दी, तो कुछ साथियों ने इसका विरोध करना चालू कर दिया। मेरे ऊपर आरोप लगाया कि मैं मुस्लिम तुष्टिकरण कर रहा हूँ। विरोध करने वाले लोग मोटे-मोटे तौर पे दो किस्म के लोग हैं। एक वो लोग हैं जो कांग्रेस, भाजपा या अन्य पार्टियों से संबंध रखते हैं। हिंदुओं और मुसलमानों के बीच भाईचारा पैदा करने की AamAadmiParty की राजनीति से ये लोग बहुत विचलित हो रहे हैं, इन्हें अपनी दुकानें बंद होती नजर आ रही हैं। लेकिन दूसरी श्रेणी में वो लोग आते हैं जो सच्चे हैं, ईमानदार हैं, देशभक्त हैं। जब ऐसे कुछ लोग प्रश्न करते हैं तो मुझे बहुत चिंता होती है। ऐसे सभी साथियों से मेरा निवेदन है कि वो बैठकर सोचें कि जो कुछ मैंने किया वो मुस्लिम तुष्टिकरण था या मैंने भारत को जोड़ने के लिए किया। जैसे ही उर्दू शब्द आता है तो कुछ साथी इतने विचलित क्यों हो जाते हैं? ये पार्टियां यही तो चाहती हैं कि हमारे मन में एक दूसरे के खिलाफ जहर भरा रहे। मैं ऐसे सभी साथियों से हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं कि इस देश में हिंदुओं के दुश्मन मुसलमान नहीं हैं और मुसलमान के दुश्मन हिंदू नहीं हैं, बल्कि हिंदुओं और मुसलमान हम दोनों के दुश्मन ये गंदे नेता और इनकी गंदी राजनीति है। जिस दिन इस देश के लोगों को ये छोटा परंतु महत्वपूर्ण सच समझ में आ जाएगा, उस दिन इन नेताओं की दुकानें बंद हो जाएंगी। ये नेता हर कोशिश करेंगे कि हमारे दिलों के अंदर जहर भरते रहें। साथियों, हमें इसी का सामना करना है। हमारे दफ्तर में एक लड़का काम करता है, उसका नाम जावेद है। एक दिन उसे सड़क पर चलते हुए एक पुलिस वाले ने रोक लिया, उससे उसका नाम पूछा। जब उसने अपना नाम बताया तो पुलिस वाले ने धर्म के नाम पे दो गालियां दी और पाँच मिनट तक उसे सड़क पे मुर्गा बना के रखा। मैं ये नहीं कहता कि सारी पुलिस फोर्स ऐसी है, लेकिन अगर कुछ पुलिस वाले ऐसा करते हैं तो क्या हमें उसकी निंदा नहीं करनी चाहिए? उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठानी चाहिए? और अगर उसके खिलाफ आवाज़ उठाओ तो क्या ये मुस्लिम तुष्टिकरण होता है?
हमारी कार्यकर्ता संतोष कोहली का एक्सीडेंट हो गया। ऐसा शक है कि उसका एक्सीडेंट करवाया गया था। वो दलित समाज से है। अगर आज हम उसका साथ दे रहे हैं तो क्या दलितों का तुष्टिकरण है? अभी एक महीना पहले बिहार से दिल्ली आई एक औरत का सामूहिक बलात्कार किया गया, हमने उसके खिलाफ भी आवाज़ उठाई। तो इसका मतलब क्या हम बिहारियों का तुष्टिकरण कर रहे हैं? मैंने उन्नीस सौ चौरासी में सिखों के कत्लेआम के खिलाफ आवाज़ उठाई, तो क्या वो सिखों का तुष्टिकरण था? मैंने कई मंचों से कश्मीरी हिंदुओं के साथ हुए अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाई, तो क्या वो हिंदुओं का तुष्टिकरण था? यदि नहीं तो फिर इशरत जहान मामले में निष्पक्ष जांच की मांग करना मुसलमानों का तुष्टिकरण कैसे हो सकता है? हम क्या मांग रहे हैं? केवल निष्पक्ष जांच ही तो मांग रहे हैं। क्या निष्पक्ष जांच नहीं होनी चाहिए? इसमें कोई शक नहीं है कि कई आतंकवादी मुसलमान रहे हैं, पर इसका मतलब ये तो कतई नहीं हो सकता ना कि हर मुसलमान आतंकवादी होता है। मैं ऐसे कई मुसलमानों को जानता हूं जो भारत के लिए सब कुछ न्यौछावर करके बैठे हैं। आज देश को एपीजे अब्दुल कलाम, अब्दुल हमीद और कैप्टन हनीफुद्दीन पे गर्व है। AamAadmiParty में ही कितने मुसलमान हैं जिन्होंने भ्रष्टाचार मुक्त भारत के लिए अपनी नौकरी और अपने परिवार दोनों त्याग रखे हैं। जैसे कई आतंकवादी मुसलमान होते हैं, वैसे ही कई आतंकवादी और देशद्रोही दूसरे धर्मों से भी तो होते हैं। माधुरी गुप्ता तो हिंदू थी जिसने पाकिस्तान को भारत के कई सुराग बेच दिए। मेरा मानना है कि आतंकवादी ना हिंदू होता है ना मुसलमान, वो केवल गद्दार होता है। उसे सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, कोई भी धर्म हमें एक दूसरे के खिलाफ हत्या और नफरत करना नहीं सिखाता। हर धर्म प्यार और मोहब्बत का संदेश देता है। इसीलिए आतंकवादी ना तो हिंदू होते हैं और ना मुसलमान होते हैं। बाटला हाउस मामले पे भी कुछ साथियों ने सवाल खड़े किए हैं। इस मामले में दो युवाओं की और एक पुलिस ऑफिसर श्री मोहन चंद की मौत हो गई। कई लोगों के मन में शक है कि क्या उन युवाओं को मारने की ज़रूरत थी या उन्हें जिंदा पकड़ा जा सकता था। अगर वो दोनों शख्स आतंकवादी थे तब तो उनको जिंदा पकड़ना और भी ज़रूरी था ताकि उनके मालिकों का पता लगाया जा सके। और अगर वो निर्दोष थे तो क्या दोषी पुलिस वालों को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए? मौके पर एक जाबाज पुलिस ऑफिसर श्री मोहन चंद की मृत्यु हो गई। वो अपना फ़र्ज़ अदा करते हुए शहीद हो गए। उनकी मौत कैसे और किन हालातों में हुई? क्या इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच की मांग करना मुसलमानों का तुष्टिकरण है? इस देश को बचाने के लिए न जाने कितने पुलिस वालों ने अपनी जान दी है। मध्य प्रदेश में डॉक्टर नरेंद्र कुमार को भारतीय जनता Party सरकार के शासन में खनन माफिया ने कुचल कर मार डाला। उत्तर प्रदेश के कुंडा जिले में डीएसपी जियाउल हक को एक नेता के समर्थकों की उपद्रव भीड़ द्वारा हत्या करवा दी गई। AamAadmiParty ने इन मामलों में आवाज़ उठाई। 26 नवंबर 2008 को कांग्रेस शासनकाल में मुंबई पर आतंकवादियों का हमला हुआ। कई कमांडो ने अपनी जान पे खेलकर देश को बचाया। कमांडो सुरेंद्र सिंह भी उनमें से एक थे। उनकी टांग में गोली लगी। बम धमाके में उनकी सुनने की क्षमता खत्म हो गई।
उन्हें सम्मानित करना तो दूर साथियों, कांग्रेस सरकार ने उनको शारीरिक रूप से अक्षम घोषित करके नौकरी से निकाल दिया। कई महीनों तक उसकी पेंशन नहीं दी। AamAadmiParty ने उनकी न्याय की लड़ाई लड़ी, उसके बाद उन्हें पेंशन मिलने लगी। अब AamAadmiParty ने दिल्ली कैंट विधानसभा से उन्हें उम्मीदवार घोषित किया है। इन्हीं पार्टियों की दुकानें अब बंद होती नजर आ रही हैं। साथियों, पहली बार इस देश में एक नई राजनीति की शुरुआत करने की कोशिश कर रहे हैं। ये एक छोटी सी शुरुआत है, पर एक ठोस शुरुआत है। ये एक छोटा सा पौधा है। ये पौधा बड़ा होकर पेड़ बने और सबको फल और छाया दे, इसी में हम सबका भला है। ध्यान रहे साथियों, इसे रौंद मत देना। हमारे में सौ कमियां हो सकती हैं, परंतु हमारी नीयत साफ है। हम एक भ्रष्टाचार मुक्त भारत चाहते हैं। हम एक ऐसा भारत चाहते हैं जिसमें सभी धर्मों और जातियों के बीच बराबरी का रिश्ता हो और सभी लोग भाईचारे और अमन चैन के साथ जिएं। इसके अलावा हमारा कोई दूसरा मकसद नहीं है साथियों। जय हिंद।